नमस्कार, बहुत स्वागत आप सभी का Navbharat Times ऑनलाइन पर। महाराष्ट्र की राजनीति को हिलाने वाली ये खबर लेकर हम हाजिर हुए हैं। मैं हूं संदीप और मेरे साथ है मेरे सहयोगी विशाल। क्या सत्तर हजार करोड़ के सिंचाई घोटाले में महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री अजीत पवार को क्लीन चिट मिल गई है? ये खबर हो सकता है आपने भी सोशल मीडिया पर देखी होगी, तेजी से ये खबर फैल रही है, लेकिन उसमें कितना सच है, उसमें एंटी करप्शन ब्यूरो का क्या कहना है, विपक्ष क्या कह रहा है, ये तमाम बातें लेकर लेकर हम आपके सामने हाजिर हुए हैं। तो विशाल, शुरुआत इससे करते हैं कि ये ये खबर आई कहां से?
देखिए, सबसे पहले करीब डेढ़ बजे के आसपास, ढाई बजे तो रणदीप सुरजेवाला जो Congress के प्रवक्ता हैं उनका ट्वीट आया है।
जी। हम्म जी
जाहिर है कि खबर उससे पहले कहीं ना कहीं एग्जिस्ट कर रही होगी।
बिल्कुल। हम्म
ढाई बजे रणदीप सुरजेवाला एक ट्वीट करते हैं जिसमें उन्होंने लिखा कि भाजपा अजीत पवार द्वारा महाराष्ट्र के प्रजातंत्र चीर हरण उपाध्याय की असलियत उजागर, एक नाजायज सरकार द्वारा एंटी करप्शन ब्यूरो को सब मुकदमे बंद करने का आदेश, खाएंगे और खिलाएंगे भी क्योंकि ये ईमानदारी के लिए जीरो टॉलरेंस वाली सरकार है, मोदी है तो मुमकिन है।
हम्म हम्म हम्म
तंज में ये ट्वीट लिखा गया था। इसके साथ एक आ, सरकारी नोटिफिकेशन की तस्वीर उसमें नत्थी थी, वो नोटिफिकेशन हमारे पास है
बिल्कुल, उसकी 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 कॉपी भी हमारे पास मौजूद है। ये मराठी में, ये आप देख सकते हैं, ये मराठी में ये ये पूरा नोटिफिकेशन है और इस पे तारीख 25/11/2019 यानी आज की ही डली हुई है। तो ये ये तो साफ है कि नोटिफिकेशन में कोई गड़बड़ नहीं है, लेकिन उसको लेके जब ये खबर वायरल होना शुरू हुई और उस पे विपक्ष ने सरकार पर जब हमला करना शुरू किया तो एंटी करप्शन ब्यूरो की सफाई भी आई।
जी।
क्या सफाई दी गई?
जी। अब देखिए, इस पूरे मामले में बात सिर्फ टाइमिंग की हो रही है।
बिल्कुल।
सबसे पहले विपक्ष आरोप लगाता है कि डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर बनते ही पवार, अजीत पवार के खिलाफ मामले बंद कर दिए गए।
हम्म हम्म
फिर उसके बाद ACB की तरफ से कहा गया, जिसकी जिस सफाई की हम अभी विस्तार से बात करेंगे, उनकी तरफ से कहा गया कि ये मामले इनमें से कोई भी अजीत पवार के खिलाफ नहीं था।
बिल्कुल। हम्म हम्म कुल कुल नौ मामले हैं।
सिंचाई घोटाले से सिंचाई घोटाले से जुड़े मामले हैं, लेकिन ये मामले अजीत पवार के खिलाफ नहीं हैं, ये बात ACB की तरफ से कही गई।
बिल्कुल।
मसला टाइमिंग का है तो हम टाइमिंग के साथ ही आपको चीजें बता दे रहे हैं। ढाई बजे रणदीप सुरजेवाला का ट्वीट हुआ था।
जी।
चार बज के चार मिनट पे एएनआई जो कि न्यूज एजेंसी है, इसका एक ट्वीट आता है।
हम्म
इसमें लिखा था, महाराष्ट्र ACB में शीर्ष पदों के सूत्रों ने बताया कि जिन केसों की लिस्ट सोशल मीडिया पर चल रही है उनमें से कोई केस महाराष्ट्र के डेप्यूटी सीएम अजीत पवार के खिलाफ कथित सिंचाई भ्रष्टाचार से नहीं जुड़ा है।
हम्म
ये केस अभी के लिए सशर्त बंद किए गए हैं।
हम्म
अगर कोई जानकारी प्रकाश में आती है या कोर्ट आदेश देता है तो ये केस दोबारा खुल सकते हैं।
हम्म
ये एएनआई के ट्वीट में पहले सूत्रों के हवाले से ये बात कही गई थी।
बिल्कुल।
इसके सात मिनट बाद चार बज के ग्यारह मिनट पर महाराष्ट्र ACB के DG Parambir Singh के हवाले से एएनआई ने ट्वीट की। इस बार पुख्ता तौर पे खबर आई, बात कही गई।
जी। बिल्कुल।
इन्होंने कहा, हम सिंचाई से जुड़ी शिकायतों में करीब तीन हज़ार tenders की जांच कर रहे हैं।
हम्म।
रूटीन इंक्वायरी आज बंद की गई है।
हम्म।
मौजूदा जांचें पहले की तरह चल रही हैं। जो भी केस आज बंद हुए हैं उनमें से कोई भी महाराष्ट्र के डिप्टी सीएम अजीत पवार से नहीं जुड़ा है। तो ये अभी तक इस पूरे मामले में ACB की तरफ से दी गई सफाई है कि जो भी मामले बंद किए गए हैं उनका नाता अजीत पवार से नहीं है। तो इसे इस बात से जोड़कर न देखा जाए कि अभी वो दो दिन पहले ही उप मुख्यमंत्री पद की शपथ लिए हैं।
हम्म। बिल्कुल विशाल, ले, लेकिन क्या ये जो टाइमिंग का जो आप बार बार जिक्र कर रहे हैं वो टाइमिंग कितनी इंपॉर्टेंट है कि देखिए आज ही देवेंद्र फडणवीस और अ, अजित पवार ने अपना कार्यभार संभाला और आज ही ये नोटिफिकेशन अगर जारी हो जाता है तो क्या उसकी टाइमिंग पे सवाल नहीं उठेंगे?
जी। जी।
क्या वो जो बिटवीन द लाइंस वाली जो बात होती है, क्या उसमें ये मैसेज नहीं, क्या उसको इस तरह से रीड नहीं किया जाएगा जैसा कि लोग सोशल मीडिया पे कर रहे हैं, जैसा कि विपक्ष कर रहा है?
जी। जी, अब रीड नहीं किया जाएगा इसी की बात है कि सोशल मीडिया पर ही सबसे पहले ये आरोप लगाया गया कि अजीत पवार के खिलाफ केस बंद हो गए हैं।
जी। हम्म। बिल्कुल।
सोशल मीडिया पर ही तमाम लोग 18 सितंबर 2014 को देवेंद्र फडणवीस के चुनाव प्रचार की एक क्लिप निकाल कर लाए।
हम्म।
उस क्लिप में देवेंद्र फडणवीस मराठी में भाषण दे रहे थे और वो काफ़ी काफ़ी पॉपुलर भी हुआ था उस समय।
जी, जी, जी। चक्की पीसिंग, जी।
तो उसमें वो कहते हैं कि सिंचाई घोटाले में अजीत पवार ने क्या किया है ये सबको पता है। महाराष्ट्र में हमारी सरकार बनती है तो अजीत पवार जेल जाएंगे, अजीत पवार चक्की पीसिंग पीसिंग एंड पीसिंग। तो अब इसका इस पर मजाक लोग कर रहे हैं, इस पर तंज कसते हुए कह रहे हैं कि यानी कि अब अजीत पवार चक्की not piecing not piecing not piecing.
हम्म। बिल्कुल।
लेकिन जब तक ACB के DG खुद कैमरे पर आकर ये कह रहे हैं कि केस बंद नहीं हुए हैं तो तब तक उन्हीं की बात को प्राथमिकता वरीयता दी जाएगी।
बिल्कुल। बिल्कुल, लेकिन इसको एक दूसरे नजरिए से अगर देखें, जो विपक्ष इसको बहुत बड़ा मुद्दा बना रहा है, रणदीप सुरजेवाला ट्वीट कर रहे हैं, तमाम Congress के नेता मैं देख रहा था न्यूज चैनल्स पे इसके खिलाफ बोल रहे हैं, लेकिन सवाल यही है कि अजीत पवार तो अभी दो दिन पहले तक तो आपके खेमे में थे।
जी। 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 जी।
अगर उसमें संभावना ये थी कि भाई अगर सरकार अगर आप बनाते तो हो सकता है वो उसमें वो डिप्टी सीएम होते, क्या आप ये जांच नहीं बंद करती है?
जी।
क्या आप उसी तरीके से उस मामले को देखते जि, जिसका अभी आप विरोध कर रहे हैं? सवाल तो यही है।
और इसी इसी बात से जुड़ी एक और चीज़ कि 23 नवंबर 2019 को जब देवेंद्र फडणवीस ने सुबह महाराष्ट्र के सीएम पद की शपथ ली, उसके बाद जब एएनआई का माइक उनके मुंह के सामने आया और उनसे पूछा गया कि अभी तक महाराष्ट्र में क्या चल रहा है या कैसे उन्होंने शपथ ली, तो उन्होंने एक बहुत ही छोटा सा स्टेटमेंट दिया था।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
शॉर्ट में उन्होंने कहा था, महाराष्ट्र की जनता ने स्पष्ट जनादेश दिया था, लेकिन हमारे साथ लड़ी शिवसेना ने वो जनादेश नकारते हुए हमारे साथ गठबंधन के बजाय दूसरी तरफ गठबंधन करने के प्रयास शुरू किए।
हम्म।
इसके चलते राष्ट्रपति शासन लागू हुआ। महाराष्ट्र जैसे अगड़े राज्य को राष्ट्रपति शासन शोभा शोभा नहीं देता है। महाराष्ट्र को खिचड़ी शासन के बजाय स्थिर शासन देने की आवश्यकता थी। ऐसे समय में मैं एनसीपी नेता श्री अजीत दादा पवार जी का अभिनंदन करना चाहूँगा, उनका आभार व्यक्त करना चाहूँगा कि उन्होंने बीजेपी के साथ आने का निर्णय लिया। तो जो अभी सवाल उठ रहे हैं वो इसी बात पर सवाल उठ रहे हैं कि जब आप मुख्यमंत्री पद पर
हम्म।
काबिज नहीं थे, तब आप चुनाव प्रचार में कह रहे थे कि आपकी सरकार आई तो आप उनको जेल भेजेंगे।
हम्म।
फिर जब आपकी सरकार बनती है तब उसके सौ शुरुआती सौ दिनों की उपलब्धियां गिनाते हुए आप कहते हैं कि आपने ACB को जांच आगे बढ़ाने और तेजी से आगे बढ़ाने के निर्देश दिए हैं, उसको अपनी उपलब्धि के तौर पर गिनाया गया।
हम्म वो चक्की पीसेंगे। हम्म। हम्म। बिल्कुल।
लेकिन अब जब जरूरत पड़ती है तो फिर उन्हीं अजीत पवार को श्री अजीत दादा पवार जी का अभिनंदन किया जाता है। तो सवाल बेसिकली इस पर उठ रहा है।
किया जा रहा है, यानी कि बिल्कुल कि जिन्हें जेल भेजने की आप बात कर रहे थे उन्हें आप डिप्टी सीएम आपने बना दिया। बहरहाल ये तो फैक्ट्स हो गए, या अभी तक जो बयान आए हैं या जो सोशल मीडिया पे चल रहा है उसकी हम बात कर रहे हैं, लेकिन एक जो सच है जिसे कोई नहीं बदल सकता वो ये कि इस ये, ये जो नोटिफिकेशन है विशाल, इसमें कोई गड़बड़ नहीं है, ये 25/11/2019 का ही है।
जी। जी जी। हाँ जी।
और अगर हम महाराष्ट्र की राजनीति में जो कुछ पिछले कुछ दिनों से चल रहा है, आज सुप्रीम कोर्ट में जो कुछ हुआ, उससे इसको अगर जोड़ के देखें तो ये साफ समझ में आता है कि देखिए इस इसके जरिए एक मैसेज ही है।
जी।
ये मैसेज अजित पवार के लिए भी है, ये मैसेज उन विधायकों के लिए भी है।
जी।
अजित पवार अकेले नहीं थे, अजित पवार के साथ उन, उनके और भी सहयोगी थे।
अजीत पवार अकेले नहीं हैं। अजीत पवार ईडी के ईडी के मनी लॉन्ड्रिंग का केस उन पर है जिसमें शरद पवार भी आरोपी बनाए गए थे।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
और अजीत पवार जो अभी बीजेपी के पक्ष में गए हैं उसके पीछे एक ये भी वजह गिनाई जा रही है कि जब ईडी शरद पवार के खिलाफ जांच कर रही थी तब पूरी पार्टी उनके उनके साथ खड़ी हुई थी, उनके पीछे एक मत में खड़ी थी।
हम्म हम्म बिल्कुल।
लेकिन जब अजीत पवार के खिलाफ जांच की बारी आती है तो उसके बाद पार्टी उनके साथ उस तरह नहीं खड़ी होती जैसे शरद पवार के साथ खड़ी थी।
हम्म बिल्कुल।
तो इसे उनकी नाराजगी के तौर पर देखा गया कि उनका कायदे से साथ नहीं दिया गया, इसलिए वो अपना खेमा अलग करके बीजेपी के साथ चले गए।
हम्म बिल्कुल। तो ये ये देखिए, ये टाइमिंग बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि अभी कल सुप्रीम कोर्ट साढ़े दस बजे फैसला सुनाएगा और कुल मिला के जो जो बात समझ में आ रही है वो ये कि फ्लो टेस्ट तो होगा, और फ्लो टेस्ट में अभी जो तस्वीर आपको जो नजर आ रही है, अभी शिवसेना का कुछ देर पहले बयान आया है कि हम अपने एक सौ बासठ विधायकों की आज देखिए परेड करा देंगे होटल हयात में, और हाँ, ये ये तमाम चीजें सामने आ रही हैं।
जी। जी। होटल में परेड कराएंगे। जी।
लेकिन जब फ्लोर पे तमाम विधायक पहुंचेंगे तो कोई इस बात की गारंटी नहीं है कि कौन किसके पक्ष में वोट करेगा, नहीं करेगा, कोई क्रॉस वोट करेगा या एकजुट रहेंगे नहीं रहेंगे, इस, इसको कोई सर्टेनिटी के साथ, कोई गारंटी के साथ नहीं कह सकता है।
जी। और उसके बाद वो किसके पक्ष में,
तो ये ये जो डेवलपमेंट था ये आप तक पहुंचाना बहुत जरूरी था।
और संदीप, इसमें आखिरी में हम अपने दर्शकों को आपको हम साथ में शॉर्ट में यह भी बता दें कि ये पूरा सिंचाई घोटाला है क्या जो इस समय अजीत पवार जिसकी वजह से चर्चा में है।
जी बिल्कुल, हाँ। हम्म
देखिए, ये इस सिंचाई घोटाला मामले में आरोपी हैं, कथित तौर पर घोटाला है क्योंकि अभी जांच के बाद पुष्ट नहीं हुआ है, प्रूफ नहीं हुआ है।
बिल्कुल, अभी जांच चल रही है।
2012 में सबसे पहले ये घोटाला सामने आया था, सत्तर हजार करोड़ रुपए का बताया जाता है।
हम्म
एक और, एक और आरोप है कि Congress एनसीपी सरकार में पैंतीस हजार करोड़ रुपए की अनियमितताएं सामने आई थी सिंचाई को लेकर।
हम्म
हुआ क्या था कि 1999 से 2009 के बीच में महाराष्ट्र में राजनेताओं, नौकरशाहों और ठेकेदारों की मिली भगत से ये घोटाला हुआ। घोटाले में आरोप है कि कम दरों पर टेंडर दे दिए गए थे, उसके बाद आर्थिक रूप से फायदा पहुंचाया गया।
बिल्कुल। हम्म।
और बीजेपी नेताओं ने इसे बीजेपी नेताओं ने कई बार इसको लेकर अजीत पवार पर निशाना साधा है। फडणवीस ने 2014 में जो मैंने भी बात पहले बताई कि उन पर जांच के तेज करने के आदेश दिए थे।
बिल्कुल।
28 नवंबर 2018 को Maharashtra anti corruption bureau ACB की महाराष्ट्र इकाई ने अजीत पवार को सिंचाई घोटाले में आरोपी बनाया था।
हम्म।
अभी मामले की जांच चल रही है और केस हाई कोर्ट में है।
बिल्कुल, तो केस की जांच अभी चल रही है, मामला हाईकोर्ट में है, लेकिन उनमें से जो 3000 जो टेंडरों की जांच की जा रही है उनमें से 9 मामले ACB बंद कर देती है उस दिन जिस दिन अजित पवार उप मुख्यमंत्री के रूप में कार्यभार संभालते हैं, जिस दिन देवेंद्र फडणवीस मुख्यमंत्री के रूप में कार्यभार संभालते हैं उसके दो दिन बाद।
जी। जी, उसके दो दिन बाद। जी।
और जो महाराष्ट्र में जो चल रहा है राजनीतिक घटनाक्रम वो तो पूरा देश देख ही रहा है। तो ये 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 कोई साधारण सी बात इसको ना समझे जैसा कि ACB प्रिटेंड करने की कोशिश कर रही है।
देख ही रहा है।
कोई इतना भोला कोई इतना मासूम यहाँ नहीं है, इतनी राजनीति तो हर कोई समझता है।
जी।
अब <laughs> बिल्कुल, तो इससे जुड़े और महाराष्ट्र से जुड़े जो लगातार जो अपडेट्स हैं वो आप तक हम पहुंचा रहे हैं।
पान की दुकान पर भी।
ये ताज़ा अपडेट था, आगे भी आप तक हम वीडियोस लेके आते रहेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। हमारे फेसबुक पेज को जरूर आप लाइक कर लें, फॉलो कर लें, और अगर यूट्यूब पे वीडियो देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।